पहले इस वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए अगर आपको ये डे वाइज सीरीज कंटिन्यूअस 50 दिन तक चलानी है, बल्कि उसके आगे भी अगर आपको चलानी है, पहले वीडियो को लाइक कर लें, ठीक है। इसमें हम क्या करने जा रहे हैं, यूपीपीसीएस का जो जीएस का सिलेबस है, यूपीपीसीएस का हो गया, आरओ का जो जीएस का सिलेबस हो गया, ठीक है, इन दोनों को मिला के प्लस 2018 से लेके जब से यूपीपीसीएस का पैटर्न बदला है 2018 से 23 तक का जीएस के पेपर्स प्लस आरओ का 2021 वाला जो पेपर है, 2023 वाला पेपर, ठीक है, जो अभी यूपीपीएससी आयोग के डायनामिक पैटर्न वाले पेपर हैं, लेटेस्ट वाले, प्लस जो लेटेस्ट में आयोग ने डेढ़ दो सालों में पेपर कराए हैं, इन सबको मिला के, मतलब पीवाई को क्या क्या 2018 से 23 तक पीसीएस वाले, आरओ आरओ 2021 2023 प्लस पिछले दो सालों के सारे पेपर जो पीसीएस यूपीपीएससी आयोग ने कराए हैं, प्लस official syllabus जो जीएस का है, इन सबको मिला के डे वाइज सीरीज जो है हम इसमें लाने जा रहे हैं। और इसमें करीबन पूरे जीएस के सिलेबस से 600 टॉपिक निकालेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले। डेली आपको जो है 12 टॉपिक मिलेंगे, प्लस उससे रिलेटेड पीवाईक्यू भी दिखाए जाएंगे कि उस टॉपिक की जो है अंडरस्टैंडिंग करके बहुत क्रिएटिव मेथड से जो है आपको डे वाइज सीरीज में जो है दिखेगा सारी चीजें। तो सिर्फ मेन मेन चीजें बताएंगे जो एग्जाम में एग्जैक्टली पूछी जाती है, ठीक है। तो टॉपिक का रिवीजन चलेगा, पीवाईक्यू से कनेक्ट करके दिखाया जाएगा आपको इसी वीडियो में और आगे वाले वीडियोज में, ठीक है। और इसके अलावा कुछ क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जाएंगे, आप उसका आंसर जरूर दीजिएगा। अच्छा, मिसलेनियस का पापा वीडियो अलग से मिलेगा तो वो इसमें इंक्लूडेड नहीं है। करंट अफेयर का हम रिवीजन और पापा अलग से देते हैं, वो इसमें इंक्लूडेड नहीं है। बजट इकोनॉमिक सर्वे पापा वो भी इसमें इंक्लूड नहीं है। लेकिन बाकी जीएस का कंप्लीट जो स्टैटिक वाला है, बिल्कुल नया सिलेबस, डायनामिक जो पैटर्न चल रहा है उसके हिसाब से, और जितना पीवाईक्यू अभी भी रिलेवेंट है उन सबको मिला के most important six hundred topic science में। वीडियो देखने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप सभी लोगों के लिए। अभी भी जितना टाइम बचा है यूपीपीसीएस 2024 प्री के लिए, आरओ आरओ 2023 का री एग्जाम प्री के लिए जो है जितना टाइम बचा है, इसमें स्टडी फॉर civil services का सिलेक्शन मटेरियल, पेड ग्रुप के जो है exclusive recorded videos, paid quiz, test series, इन सबको लेके जो है पढ़ाई, प्रैक्टिस, रिवीजन करके आराम से कट ऑफ निकल सकता है, चाहे जैसा पेपर आ जाए, easy, moderate, tough, analytical, conceptual. RO RO 2023 का री एग्जाम का प्री प्लस मेंस, यूपीपीसीएस 2024 का प्री प्लस मेंस, 2025 यूपीपीसीएस का भी प्री प्लस मेंस का ग्रुप हमारा चल रहा है, यूकेपीएससी मेंस का भी ग्रुप चल रहा है, आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं। बीओ का भी ग्रुप चल रहा है, उसमें एडमिशन लेके सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ सिलेक्शन वाली तैयारी कर सकते हैं। बाकी एक और जो है कई सारे स्टूडेंट की डिमांड थी कि कोई ऐसा कोर्स लाया जाए जो काफी कम प्राइस में हो। रिकॉर्डेड जो वीडियोस का एक हमने सिर्फ बैच लॉन्च किया है आरओ आरओ के लिए, कंप्लीट प्री का 200 नंबर का, जीएस प्लस हिंदी का प्लस करंट अफेयर, सिर्फ 800 में मिल जाएगा आपको। पीसीएस वाला जो है वो हमने लॉन्च किया है completely recorded video, GS plus C SAT plus current affair, सिर्फ और सिर्फ 1600 रुपए में इस ऐप में मिलेगा। चलिए अब डे वाइज सीरीज जो है देखिए, और इसके आंसर भी जरूर दीजिएगा, जो भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं डेली डेली आंसर देना है।
Day wise revision में क्लास नंबर 32 से आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे और आप लोगों को बता दूँ, डे वाइज सीरीज हमने वैसे बंद करने का निर्णय लिया था क्योंकि लगातार इसमें अच्छा रिस्पांस नहीं आ रहा था। पिछले तीन वीडियो में तीन हज़ार समथिंग व्यूज हुए थे और लाइक्स भी बहुत कम है। एटलीस्ट यूट्यूब अगर आप तक ये वीडियो पहुंचा रहा है, आप इसका लाभ ले रहे हैं तो आपको लाइक करना चाहिए और कमेंट जरूर करना चाहिए। ना कमेंट आ रहे हैं, ना लाइक आ रहे हैं। और इस वीडियो को प्रिपेयर करने में substantial amount of effort, energy, research लगती है, आपने खुद ही महसूस किया होगा। कोई भी डे वाइज का वीडियो ऐसा नहीं है जिसमें एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस कराने लायक आपको टॉपिक ना पढ़ाया गया हो। और 150 जो क्वेश्चंस आने हैं, अगर डे वाइज सीरीज अगर हम 50 दिवस तक पूरी करते तो आपको सब्सटेंशियल अमाउंट में काफ़ी नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके देखने को मिल जाते हैं एग्जाम में। लेकिन काफ़ी सारे लोग इसको सीरियस नहीं ले रहे हैं, तो हमने निर्णय लिया है कि अगर जितने नंबर ऑफ व्यूज़ होते हैं, अगर उससे आधे परसेंटेज में, यानी हर व्यू पर अगर हर दो व्यू पर अगर एक लाइक नहीं आता तो हम लोग इसको आगे रिज्यूम नहीं करेंगे। तो मेडिवल हिस्ट्री में आज का हमारा टॉपिक है मुगल डायनेस्टी पार्ट वन। हम लोग इसकी शुरुआत कर ले रहे हैं। प्लेट टेक्टोनिक्स का आखिरी पार्ट हम लोग स्टडी करेंगे और राज्य व्यवस्था में बजट कैसे प्रिपेयर किया जाता है इसका पार्ट नंबर वन हम लोग देखेंगे। और साइंस का टॉपिक तो रहेगा ही हमेशा की तरह। मुगल साम्राज्य में बाबर से हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। बाबर ने मुगल साम्राज्य की नींव भारत में रखी थी। पहला जो शासक है मुगल वंश का या मुगल वंश का, वो बाबर है। तो बाबर से हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। मुगल साम्राज्य का भारत में संस्थापक 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध से मुगल साम्राज्य की नींव रखी गई थी। ऐसा ज्यादातर हिस्टोरियंस में कंसेंसस है कि इब्राहिम लोधी जब लोधी वंश का आखिरी शासक हराया गया था बाबर के द्वारा फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में, तब से मुगल साम्राज्य की नींव भारत में रख दी गई थी। इस प्रकार भारत में एक नया युग और एक नया साम्राज्य शुरू हुआ था जो 1526 से पंद्रह सौ, पंद्रह छब्बीस से अठारह सत्तावन तक लगभग तीन शताब्दियों तक चला था। अठारह सत्तावन में जो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस अंग्रेजों के विरुद्ध हुआ था और फिर जो क्वींस डिक्लेरेशन हुई थी, उससे हम लोग मानते हैं कि फाइनली मुगल साम्राज्य जो है खत्म हुआ था ऑफिशियली, जब क्राउन का शासन शुरू हुआ था। मुगल साम्राज्य वैसे तो औरंगजेब के बाद ही खत्म मान लेते हैं कुछ हिस्टोरियंस, लेकिन लेटर मुगल्स जो नाम के शासक थे, जो अंग्रेजों की पेंशन पर जीवन यापन कर रहे थे, काफ़ी समय तक उन लोगों ने भी अपने छोटे से एरिया में, अपने छोटे से किले में शासन किया। कोई अथॉरिटी उनके पास नहीं थी, कोई अपनी सेना वगैरह भी नहीं रख सकते थे, लेकिन नाम के शासक बने हुए थे और वो नाम भी खत्म हो जाता है बहादुर शाह जफर के निर्वासित हो जाने के बाद। मुगल साम्राज्य के आखिरी नोन सम्राट बहादुर शाह जफर और उनकी पत्नी को रंगून निर्वासित कर दिया जाता है as a punishment of first war of independence अंग्रेज सरकार के द्वारा, और तब से मुगल साम्राज्य टोटली अंत मान लिया जाता है उसका। इस वंश के छह प्रमुख शासक रहे हैं, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। औरंगजेब के बाद के मुगल्स को लेटर मुगल्स कहा जाता है और जबकि इन मुगल्स को ग्रेट मुगल्स कहा जाता है। महान मुगल ये हैं बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। और बाद के मुगल्स को लेटर मुगल्स या फिर बाद के मुगल शासक कहा जाता है।
तो भारतीय इतिहास में अपनी छाप छोड़ी थी और सत्रह सात में औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद साम्राज्य का पतन और जागीरदारी क्राइसिस वगैरह शुरू हो गई थी। टोटल एडमिनिस्ट्रेशन और जो पहले ये छह महान मुगल जो कहे जाते हैं, क्यों महान है अभी आगे हम देखेंगे। और बाद के जो लेटर मुगल से उनके क्या क्या क्रियाकलाप थे, अंग्रेज़ों और अन्य शासकों के साथ इनके संबंध कैसे रहे, इसके बारे में चर्चा करते हुए और जितने ज़रूरी क्वेश्चंस बन सकते हैं इस टॉपिक से, क्योंकि मुगल साम्राज्य और सल्तनत ये ऐसा टॉपिक है कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई आयोग पेपर बनाए जिसमें हिस्ट्री आती हो, मेडिवल हिस्ट्री, और उससे क्वेश्चन ना पूछा जाए। इससे क्वेश्चन आना ही आना है आपके एग्जाम में, हर हाल में आना है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर के बारे में। बाबर अपने पिता की मृत्यु के बाद चौदह सौ चौरानवे बारह वर्ष की आयु में फरगाना उज्बेकिस्तान की गद्दी पर बैठक था। तो ये हमसे पूछते हैं कि कहाँ पर बाबर ने प्रथम बार शासक खुद को घोषित किया था? फरगाना में, ठीक है। चौदह बारह वर्ष की आयु में चौदह सौ चौरानवे में फरगाना में खुद को शासक घोषित किया था। मध्य एशिया में उस समय स्थिति स्थिर नहीं थी। बाबर को अपने कुलीन वर्ग से काफ़ी प्रतिरोध का सामना कर, करना पड़ा था। जैसा कि सेंट्रल एशिया में चलता था, मोनार्ची चलती थी, यानी कि एक ही शासक होता था, वही शासन करता था, वही अपनी सेना का सुप्रीम कमांडर होता था। लेकिन मोनार्ची के अलावा जो नोबल्स होते थे, यानी जो अमीर लोग होते थे, अलग अलग वर्ग के होते थे, अलग अलग शासक के समय में, नोबल्स जो है ये मोनार्की को इन्फ्लुएंस करते थे, ठीक है। जैसे हमारे ब्यूरोक्रेट्स आज कल एग्जीक्यूटिव्स को कई बार इन्फ्लुएंस करने का काम करते हैं, तो नोबल्स भी पहले इन्फ्लुएंस करते थे। इनके पास रियल अथॉरिटी नहीं होती थी, लेकिन जो है ये कई बार मोनार्ची को चैलेंज करते थे, उनको उनके निर्णयों को प्रभावित करने का काम करते थे। तो बाबर को भी नोबल्स से काफ़ी सपोर्ट नहीं मिला और उन्हें इससे रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा कुलीन वर्ग से। इस समय समरकंद पर बाबर का कब्जा हो गया था, लेकिन बहुत जल्द ही उसने अपने कुछ कुलीनों का साथ ना मिल पाने के कारण उसको पीछे हटना पड़ा। शैबानी खान ने सारे पुल के युद्ध में हराया था बाबर को, और फिर बाबर ने फरगाना को भी उज़्बेकों के हाथों खो दिया था। कई वर्षों तक बाबर भटकता रहा, जो है रूलर विदाउट टेरिटरी के तौर पर, यानी कि बिना शासन का शासक बन करके इधर उधर टहलता रहा। 1504 में फाइनली काबुल पर बाबर बाबर जो है कब्जा करता है। इस पूरी अवधि के दौरान उसकी योजना बन चुकी थी कि हिंदुस्तान की ओर वो वेस्ट की तरफ बढ़ना चाहता था, ठीक है, उज्बेकिस्तान से वेस्ट की तरफ, ईस्ट की तरफ माफ़ कीजिए, बढ़ना चाहता था। पंद्रह सत्रह में उसने भारत की ओर निर्णायक कदम बढ़ाए थे। इस बीच बाबर के कुछ अफगान सरदारों इब्राहिम लोदी के बीच संघर्ष चल रहा था। जिस समय उज्बेकिस्तान वाले हिस्से में बाबर जो है शासन करने की कोशिश कर रहा था, वहाँ यहाँ पर अफगान सरदारों और इब्राहिम लोदी के बीच यहाँ पर संघर्ष चल रहा था भारत में, भारत के खास करके वेस्टर्न पोर्शन में। और इसमें से प्रमुख थे दौलत खान लोदी, जो पंजाब का एक बड़े भाग का गवर्नर था लोदी काल में। मेवाड़ के राजपूत राणा सांगा भी इब्राहिम लोदी के खिलाफ अपनी शक्ति मजबूत करना चाहते थे, तो वो भी एक कह सकते हैं कंटेंडर थे पावर के लिए, और लोदियों से उनका संघर्ष चल रहा था। दोनों ने बाबर को, दोनों ने किसने, यानी कि इब्राहिम लोदी के चाचा दौलत खान लोदी ने चाचा एक्चुअली आलम खान नाम का व्यक्ति था। ये दौलत खान लोधी और ये राणा सांगा ने बाबर को आमंत्रित किया था भारत में आक्रमण करने के लिए। ये एग्ज़ाम में एक बार पूछा जा चुका है यूपीपीएससी आर ओ में पूछा गया था। राणा सांगा दौलत खान लोधी ने बुलाया था, आलम खान का भी सपोर्ट था। इन लोगों ने बाबर को प्रेरित किया था यहाँ पर आक्रमण करने के लिए। 1519 में 1524 के बीच उसने भेरा, सियालकोट और लाहौर पर आक्रमण किया था। तो पहले वेस्टर्न पोर्शन जो था, वेस्टर्न फ्रंटियर था भारत का, जहाँ से ज़्यादातर शासकों ने यहाँ पर प्रवेश किया, चाहे वो इंडो ग्रीक्स हों चाहे अन्य व्यक्ति हों, लगातार वेस्टर्न पोर्शन से ही भारत में प्रवेश करते थे। बाबर ने भी यही किया, सबसे पहले बजौर भेरा में, फिर सियालकोट में लाहौर पर आक्रमण करना शुरू किया। पंद्रह में इब्राहिम लोदी और बाबर की सेनाएँ पानीपत में भिड़ी थी, पानीपत के तृतीय युद्ध में, और इब्राहिम लोदी की सेना हार गई थी। युद्ध के मैदान में आमने सामने होने पर बाबर की रणनीति अनूठी थी। उसने रूमी मेथड, जो तुर्की पद्धति होती थी, उसका अनुसरण किया था, रूमी मेथड का यूज़ किया था। सोलहवीं शताब्दी के युद्ध में तोपें एक महत्वपूर्ण औजार साबित होती थी युद्ध के। बाबर ने पानीपत की लड़ाई में इसका प्रभावी ढंग से उपयोग किया था। लेकिन ऐसा कई बार पूछते हैं, बाबर ने सबसे पहले जो है कैनन्स यानी तोपों का प्रयोग कब किया? सबसे पहले कैनन्स का प्रयोग बाबर ने किया था बजौर भेरा के युद्ध में। बजौर भेरा के युद्ध में सबसे पहले बाबर ने कैनन्स का इस्तेमाल किया होगा, ऐसा हमको सोर्सेज बताता, बताते हैं। लेकिन कई बार जो है पानीपत का युद्ध दिया रहता है, तो जो भी आपके ऑप्शन में है उसके हिसाब से करिएगा। फर्स्ट टाइम कैनन का इस्तेमाल किया था बाबर ने बजौर भेरा के युद्ध में। ये तो बात हो गई कैनन्स की। अगर आपसे पूछे कि गन पाउडर का उपयोग भारत में क्या पहले बाबर ने किया था? नहीं, गन गन पाउडर जो है पुराना औजार यूज होता रहा है सल्तनत काल से ही। मंगोलों ने गन पाउडर का इस्तेमाल किया था और जो बहमनी शासक थे उन वो लोग भी गन पाउडर का इस्तेमाल करते थे युद्ध में। तो बहमनी रूलर्स ने गन पाउडर का इस्तेमाल पहले किया हुआ है, हम आपको पढ़ा चुके हैं बहमनी वंश में। बाबर के कुल पाँच आक्रमण जो हुए थे, हम लोग पानीपत के बारे में पढ़ते हैं लेकिन पुराने वाले भूल जाते हैं, ऐसा करना, करना नहीं है। बाबरनामा में उसने हिंदुस्तान पर पहला आक्रमण के बारे में 1505 में नीगन हार या जलालाबाद में लिखा है। हालाँकि आजकल के हिस्टोरियंस 1519 में जो बजौर भेरा पर पहला आक्रमण किया था बाबर ने, उसी को भारत में पहला आक्रमण मानते हैं, ठीक है। 1519 में बाबर का पहला आक्रमण बजौर और भेरा पर हुआ था, जिसे भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता था। हालाँकि इसका उद्देश्य टेरिटोरियल एक्सपेंशन ना होकर के यूसुफजई जाति को, जाति का दमन करना था, उसको सबक सिखाना था। यूसुफ यूसुफजई जाति के रूलर्स को जो है हराना इसका उद्देश्य था। भेरा झेलम के किनारे पर स्थित था। भारत में सर्वप्रथम बाबर ने बारूद तोपखाना का प्रयोग या भेरा के युद्ध में किया था। दूसरा हमला बाबर करता है पेशावर में, तीसरा आक्रमण 1520 में सियालकोट में करता है और चौथा आक्रमण पंद्रह में जिसमें लाहौर दीपालपुर को अनेक्स किया था बाबर ने, और पानीपत का युद्ध जो है ये पांचवा था इस तरीके से, ठीक है। अब हम थोड़ा सा और भी फैक्ट देख लेते हैं बाबर के बारे में जो आपको अन्य कहीं बुक्स वगैरह में, वेबसाइट्स में नहीं मिलते हैं। बाबर की उदारता और अत्यधिक धन वितरित करने के कारण बाबर को कलंदर कहा जाता था। बाबर ने कलंदर की उपाधि धारण की थी और बाबर ने खुद को खाकान कहा था 1526 में। ये मंगोल ये टाइटल लेते थे खाकान का, लेकिन इसने टाइटल लिया था खुद को।
बाबर ने सर्वप्रथम पंद्रह सौ छह, पंद्रह सौ सात में काबुल, फिर पंद्रह सौ छब्बीस में भारत में बादशाह की उपाधि धारण की थी। बादशाह की उपाधि धारण करने से पूर्व बा, बाबर की उपाधि मिर्जा थी, जो उनकी एंसेस्ट्रल टाइटल हुआ करती थी मिर्जा। मिर्जा उपाधि छोड़ छोड़ करके बादशाह की उपाधि ली थी बाबर ने सबसे पहले काबुल में और फिर यहाँ पर पानीपत के युद्ध के बाद। पंद्रह सौ सत्ताईस में खानवा के युद्ध के पश्चात पहला मुगल शासक बाबर बना था, जिसने गाजी की उपाधि धारण की थी। ये भी पूछा जा चुका है। बाबर नक्शबंदी सिलसिला के उबैदुल्ला अहरार का शिष्य था। उबैदुल्ला अहरार तैमूरियों के संरक्षक पीर हुआ करते थे। बाबर एशिया का प्रथम शासक था जिसने जो है कैनन्स का उपयोग किया था। बाबर की आत्मकथा तुजुक बाबरी है, जिसका अनुवाद फारसी में बाबरनामा के नाम से हुआ था। तुजुक बाबरी किस लैंग्वेज में लिखी गई है, ऐसा कई बार पूछ चुके हैं। तो बा, बाबर ने अपनी मातृभाषा में इसको लिखा था, तुर्क चगताई भाषा में। ठीक है, अच्छा फारसी में नहीं लिखा था, तुर्क चगताई भाषा में बाबर ने इसको लिखा था। बाद में अकबर के समय में इसका ट्रांसलेशन फारसी में, पर्शियन में अब्दुल रहीम खान खाना ने करवाया था बाबरनामा के नाम से। दो, जिन दो हिंदू राज्यों का उल्लेख किया उसमें से एक विजयनगर, दूसरा मेवाड़ है। बाबर द्वारा पद्य रचनाओं का संकलन दीवान में किया गया। दीवान में पद्य रचना इसने लिखी टर्किश भाषा में। और फिर एक और रचना है रिसाल उस उसज्ज या खाते बाबरी, ये भी बाबर ने लिखा है। मीर बाकी ने अयोध्या में मस्जिद का निर्माण करवाया था बाबर के समय में, हमको पता है। शैबानी खान ने बाबर को सारे पुल के युद्ध में हराया था पंद्रह सौ एक में और मध्य एशिया से भगा दिया था। और इस युद्ध में उज्बेकों की युद्ध नीति तुलगुमा मेथड का प्रयोग शैबानी खान ने बाबर के विरुद्ध किया था सबसे पहले। 1504 में काबुल विजय के उपरांत बाबर ने अपने पूर्वजों द्वारा जो उपाधि धारण की जाती थी मिर्जा, उसको त्याग करके खुद को बादशाह या बादशाह घोषित किया था। आलम खान इब्राहिम लोदी का चाचा था। सिंहासन पर अपना अधिकार जताते हुए बाबर को आक्रमण पर भेजा, मतलब आक्रमण के लिए आमंत्रित किया था इसने। इसके अलावा दौलत खान ने भी जो है बाबर को आमंत्रित किया था अपने पुत्र दिलावर खान के हाथों। बाबर के नाम संदेश भेजा था कि वो दिल्ली आकर के भारत पर आक्रमण करें। बाबर के कुल मिलाकर चार पुत्र थे। संपूर्ण राज्य का विभाजन इस प्रकार हुआ था। हुमायूं को दिल्ली और आगरा की जागीर मिली थी, कामरान को काबुल, कांधार और पंजाब का क्षेत्र मिला था, अस्करी को संभल और हिंदाल को अलवर का क्षेत्र मिला था भारत विजय के बाद। हालांकि इन सभी टेरिटरीज पर फाइनली किसका कब्जा होता, हो जाता है? हुमायूं का। वो अपने सारे भाइयों को एलिमिनेट कर देता है। फिर बाबर द्वारा जो भारत में युद्ध लड़े जाते हैं उनके बारे में भी एक बार देख लीजिए। पानीपत का प्रथम युद्ध इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस को, ठीक है, पानीपत हरियाणा में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ। इब्राहिम लोदी इसमें मारा जाता है, वहीं पर उसको दफनाया जाता है बाबर द्वारा बाबर द्वारा। खांडवा का युद्ध राणा सांगा और बाबर के बीच हुआ था। पहले तो राणा सांगा ने इसको इन्वाइट किया, लेकिन बाद में इसी से युद्ध करना पड़ा था राणा सांगा को। जिहाद की संज्ञा दी थी इस युद्ध को अपने सैनिकों को मोटिवेट करने के लिए, और खुद को गाजी की उपाधि दी थी। गाजी जो है ये टर्म थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, लेकिन इस एज पर इस्लामिस्ट टेक्स्ट गाजी का मतलब होता है डिस्ट्रॉयर ऑफ काफिर्स, काफिरों का अंत करने वाला। काफिर मतलब जो मुस्लिम नहीं है, गैर मुस्लिमों का अंत करने वाला गाजी की उपाधि लेता था। और गाजी जो है ये उपाधि इस तरीके की होती थी कि गाजी सेना में शामिल होता था, जैसे कहीं पर युद्ध हो रहा है तो गाजी वहाँ पर सिर्फ पैसे के उद्देश्य से नहीं शामिल होता था कि लूट का धन मिलेगा या फिर सैलरी मिलेगी, वो इस्लाम का जो एक कह सकते हैं टिनेट है उसको फॉलो करने के लिए भी युद्ध में शामिल होता था, या एलिमिनेट करना काफिर को, उसके लिए ये एक महान काम होता था। गाजी जो भी पदवी धारण करता था, जो काफिर को एलिमिनेट करता था, या तो उनका धर्म परिवर्तन करा करके या तो उनको मार करके। चंदेरी का युद्ध मेदिनी राय और बाबर के बीच हुआ था। इसी युद्ध में शेर शाह सूरी बाबर के साथ मिलकर के मेदिनी राय से युद्ध लड़ा था। तो शेर शाह सूरी ने बाबर के साथ किस, किस युद्ध में दिया था अगर आपसे पूछें तो चंदेरी के युद्ध में। उसके बाद घाघरा का युद्ध या घग्गर का युद्ध हुआ था, ये एम्फीबियन वॉर था, यानी नदी और जमीन दोनों पर लड़ा गया था और इसमें अफगान संघ और बाबर के बीच युद्ध हुआ था, बाबर इसमें विजयी रहा था। सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी में ये प्रश्न हमसे पूछा गया था और काफ़ी लोग इसमें कंफ्यूज हुए थे, ठीक है, कंफ्यूजिंग सा प्रश्न इससे पूछा गया था। उपमहाद्वीप में बाबर, ये भारत में बाबर के आगमन के कारण क्या क्या चार चीजें हुई थी, उनमें से सही कौन सी है? उपमहाद्वीप में यानी सब कॉन्टिनेंट में बारूद का आगमन हुआ, ये रॉन्ग है, क्योंकि बारूद को सबसे पहले मंगोल्स ने इंट्रोड्यूस कर दिया था। जब सल्तनत काल में मंगोल आक्रमण करते थे तो ये बारूद का उपयोग करते थे, बाद में बहमनी लोगों ने भी, बहमनी सल्तनत के लोगों ने इसका उपयोग किया था, तो ये इनकरेक्ट है। उपमहाद्वीप में बारूद सबसे पहले बाबर ने इंट्रोड्यूस नहीं किया, यानी गन पाउडर इंट्रोड्यूस नहीं किया। क्षेत्र में वास्तुकला में मेहराब और गुंबद का परिचय हुआ, ये सही नहीं है, क्योंकि मेहराब और गुंबद जो है पहले से प्रयोग किया जाता था, इसका आपने पुराना वीडियो क्लासेस देखी होंगी। तो आर्चेस और डोम का प्रयोग जो है ये सल्तनत आर्किटेक्चर से ही हो रहा था। इवन बहमनी सल्तनत में भी जो इस्लामिस्ट आर्किटेक्चर से प्रभावित चीज़ें थी उसमें भी मेहराब और गुंबद का प्रयोग किया गया था, यानी आर्च और डोम का। प्रदेश में तैमूरिद राजवंश की स्थापना हुई थी, तैमूरिद राजवंश की स्थापना हुई थी, ये सही बात है। और युद्ध में तोपों की शुरुआत हुई थी, तोपों का प्रयोग सबसे पहले हालांकि बाबर ने किया था बजौर भेरा के युद्ध से और पानीपत में एक्सटेंसिवली। तो थ्री और फोर यहाँ पे सही है, वन और टू इनकरेक्ट है। हमने तीन तरीके की बाउंड्रीज पढ़ी थी, डाइवर्जेंट, कन्वर्जेंट और ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज। तो उनसे कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स बनते हैं, फेमस वाले देख लेते हैं जिनसे एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। तो विचलन से अपसारी किनारा जो बनता है, यानी डाइवर्जेंस से जो डाइवर्जेंट एज या फिर कंस्ट्रक्टिव एज बनती एज होती है, जिसमें मतलब नया क्रस्ट बनता है, न्यू क्रस्ट फॉर्मेशन होता है, वो कैसे होता है, कोई एग्जाम्पल है इसका, एक बहुत फेमस एग्जाम्पल है। कॉन्टिनेंटल में, मतलब कॉन्टिनेंट में जब ये क्रिया होती है, ऐसे एक प्लेट दूसरी प्लेट से दूर जाती है, एक प्लेट इधर डायरेक्शन में जाती है, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है, एक प्लेट इधर डायरेक्शन में जाती है, तो जो फॉर्मेशन होता है नए क्रस्ट को फॉर्मेशन होता है, और जो स्ट्रक्चर बनते हैं उसको रिफ्ट बोलते हैं। तो रिफ्ट वैली बनती है, ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट वैली, ये बनती है अफ्रीका में। तो ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट वैली कैसे बनती है, हमको पता है ये डाइवर्जेंट मूवमेंट से बनती है, या फिर कह सकते हैं डाइवर्जेंट एज पे इसका कंस्ट्रक्शन होता है। तो डाइवर्जेंट डाइवर्जेंस कहाँ कैसे हो रहा है, ये एक अरेबियन प्लेट है, इस तरफ जा रही है इस डायरेक्शन में, इस तरफ यानी कि नॉर्थ ईस्ट की तरफ ऐसे हेड करे हुए हैं। और जो ये अफ्रीकन प्लेट है जिसको नूबियन प्लेट भी बोलते हैं, अफ्रीकन प्लेट या फिर नूबियन प्लेट।
अफ्रीकन या नूबियन इस तरफ जा रही है और एक सोमालियन प्लेट है, सोमालियन प्लेट ये इस तरफ जा आ जाती है, ये दिखाया गया इस तरीके से। ये अलग-अलग डायरेक्शन में जो ये प्लेटें जा रही हैं, डाइवर्ज कर रही हैं, आप देख रहे हैं एक दूसरे से विपरीत दिशा में जा रही हैं, एक इस तरफ जा रही है, एक इस तरफ जा रही है। तो यहाँ पर डाइवर्जेंस होता है, डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री बनती है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पर रिफ्ट बन रही है, ये रिफ्ट यहाँ से इस तरीके से बनी है, ठीक है, ये है रिफ्ट। अब रिफ्ट में कई सारे स्ट्रक्चर्स बनते हैं, जैसे यहाँ पर रिफ्ट बनी तो कई बार जो ज़मीन सेपरेट हो जाती है उसमें नई क्रस्ट बनती है, और कई बार जो है जो गर्त बनता है उसमें पानी भर जाता है तो उसमें लेक बन जाती है। जैसे लेक तुर्काना आपको रिफ्ट में देखने को मिलेगी, लेक मलावी आपको रिफ्ट वैली में देखने को मिलेगी, लेक टंगानिका ये रिफ्ट वैली में देखने को मिलेगी, लेक एडवर्ड आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, लेक अल्बर्ट आपको देखने को मिलेगी रिफ्ट वैली में। एकमात्र लेक जो रिफ्ट वैली में देखने को नहीं मिलेगी यह है लेक विक्टोरिया, ये रिफ्ट में नहीं पड़ती है। Lake Victoria is not a part of rift valley. एक बार एग्जाम में भी आया था, क्या लेक विक्टोरिया रिफ्ट वैली का पार्ट है, तो उत्तर है नहीं। ये देखिए इसमें आया था रोमेंस वाले पेपर में आ, कि लेक विक्टोरिया जो है ये चार देशों से घिरी हुई है, तो ये तीन देशों से घिरी हुई है, ये गलत है स्टेटमेंट। और ये ब्रंज घाटी में स्थित है, ये भी गलत है, तो दोनों ही इसमें गलत स्टेटमेंट हो रहे थे। डी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। ये जो लेक विक्टोरिया आप यहाँ पर स्पॉट कर सकते हैं, ये रिफ्ट वैली का भाग नहीं है। तो एक तो ये हो गया कि जो, जो गर्त बन रहा था, जो खाली जगह यहाँ पर बन रही थी, उसमें पानी भर जाता है तो लेक्स बन जाती हैं। यहाँ पर कुछ वोल्केनो भी आपको देखने को मिलते हैं, जैसे यहाँ पर एक वोल्केनो देखने को मिल रहा है, यहाँ पे वोल्केनो है, लेक के पास वोल्केनो आपको देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट वैली में, वेस्ट अफ्रीकन रिफ्ट वैली में। तो जैसे हमने बताया था कि जैसे दो प्लेटें जा रही हैं तो उधर जो नया क्रस्ट इस तरीके से बन रहा है, जो जगह बन रही है इसमें पानी भर रहा है तो लेक्स बन रही हैं, और यहाँ पर अगर ज़्यादा यहाँ पे टूट जाता है मेंटल से मैग्मा ऊपर हो जाता है तो ज्वालामुखी भी कई सारे बनते हैं, ठीक है। तो ज्वालामुखी भी यहाँ पर आपको कई सारे रिफ्ट वैली में देखने को मिलते हैं। आगे क्वेश्चन हो सकता है क्या रिफ्ट वैली के पास ज्वालामुखी बनते हैं, तो उत्तर है हाँ बनते हैं, ठीक है। हम कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज को हम लोग देख लेते हैं। कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज का मतलब है जो हमने स्ट्रक्चर दिखाया था कि जो ओशियनिक जो लिथोस्फेयर है या ओशियनिक क्रस्ट है, ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के नीचे चला जाता है। कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के नीचे ये ओशियनिक क्रस्ट सबसाइड कर जाता है इस तरीके से, जैसे मूवमेंट ही दिखाई जा रही है, सबडक्ट कर जाता है। तो यहाँ पर एक अलग तरीके का स्ट्रक्चर बनता है और यहाँ पर जब मेंटल फटता है तो मेंटल से मैग्मा ऊपर आता है और वोल्केनो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। मतलब जहाँ जहाँ पर जो ये ओशियनिक लिथोस्फेयर है या oceanic crust continental continental crust के नीचे जाता है तो कौन कौन से स्ट्रक्चर्स आपको देखने को मिलते हैं? एक तो डीप ओशियन का ट्रेंच बनता है, यानी कि एक महासागरीय गर्त बनता है। कैसे बनता है? जब ये ओशियनिक लिथोस्फेयर ने कॉन्टिनेंटल लिथोस्फेयर को टकराया था तो यहाँ पर आप देखेंगे काफ़ी गहरी जगह यहाँ पे बन जाएगी, ठीक है? ये वैसे तो डायग्राम इस तरीके की है, हो सकता है और भी यहाँ तक बन जाए, यहाँ तक बन जाए, जहाँ जहाँ तक जो है पानी जा सकता है। पानी जाने लायक जहाँ तक भी गहरी जगह बन जाएगी मान लीजिए यहाँ तक, तो इसको हम लोग महासागरीय गर्त बोलते हैं, यानी कि ये जो ओशियन का सबसे गहरा स्थान होता है जहाँ पानी भरा होता है, इसको हम लोग डीप ओशन ट्रेंच बोल देते हैं। तो डीप ओशन ट्रेंच कहाँ बनते हैं? अगर आपसे पूछ लें, डीप ओशन ट्रेंच बनते हैं कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज पे। Deep ocean trench are formed at convergent plate boundaries. तो कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज पे डीप ओशन ट्रेंच देखने को मिलते हैं और वोल्केनो आपको देखने को मिलते हैं। इसका एक अच्छा एग्जाम्पल हम देख सकते हैं पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में। Pacific ring of fire प्रशांत अग्निवलय, जिसको पैसिफिक रिंग ऑफ फायर बोलते हैं, अभिसारी प्लेट सीमा का उदाहरण है, यानी कि जो है कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री का एग्जाम्पल है। और भी कई सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे कि हिमालय जो बना है ये भी भाई कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज का ही उदाहरण है। एंडीज पर्वत जो है ये भी जो है उदाहरण है कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री का, जहाँ दो प्लेट एक दूसरी प्लेट से एक दूसरे मतलब एक प्लेट दूसरे प्लेट की तरफ जाते हुए टकराएगी, एक ही डायरेक्शन में जाएगी। जैसे ओशनिक लिथोस्फेयर इस तरफ है और ये भी इस तरफ है, जब प्लेट टकराएं तब यहाँ पर कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री बनी। एंडीज माउंटेन का फॉर्मेशन कैसे होता है इसको देख लेते हैं हम लोग। ये नास्का प्लेट जो है और ये साउथ अमेरिकन प्लेट एक दूसरे की तरफ आ रही होती हैं, जब टकराती हैं तो एंडीज का उदय होता है। जो एंडीज आपको इस तरफ से देखने को मिल रहे हैं, ये कैसे बनते हैं? साउथ अमेरिकन प्लेट जब नास्का प्लेट से टकराती है और यहाँ पर जो ट्रेंच बनता है वो कौन सा होता है? पेरू चिली ट्रेंच बन जाता है। जैसे हमने आपको डायग्राम में दिखाया था, एक ट्रेंच भी बनता है तो पेरू चिली ट्रेंच बनता है। नस्का प्लेट और साउथ अमेरिकन प्लेट एक दूसरे करीब आती हैं तो एंडीज माउंटेन का उद्भव होता है। इसको इस तरीके से देख सकते हैं, ये साउथ अमेरिकन प्लेट है और यहाँ ये साउथ अमेरिकन प्लेट है, ठीक है, ये कॉन्टिनेंटल प्लेट है या कॉन्टिनेंटल लिथोस्फेयर है। ये नस्का प्लेट, ये मतलब ये समुद्र के नीचे, यहाँ पे कहीं नस्का प्लेट समुद्र के नीचे होगी और ये यहाँ से सबसाइड कर रही है। ओशनिक क्रस्ट यहाँ पर नीचे जा रहा है कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के, और यहाँ पर ज्वालामुखी ऊपर आता हुआ आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर एंडीज के पास आपको जो वोल्केनिक आर्क देखने को मिलती है, ज्वालामुखी की सीरीज देखने को मिलती है। हिमालय का फॉर्मेशन भी कुछ इस तरीके से हुआ था, जब ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट टकराती है जाकर के यूरेशियन प्लेट से, तो जो दो ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट हैं, ये दोनों इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट का, इनकी डेंसिटी जो है लगभग सेम थी, तो एक प्लेट दूसरे प्लेट के नीचे नहीं जाती है। आप देखते हैं कि जनरली सबडक्ट कर जाती है एक प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे जा करके, लेकिन ये दो प्लेट जो है सबडक्ट नहीं होती है, आपस में ही इस तरीके से जुड़ जाती हैं या फिर कह सकते हैं टकरा करके उठ जाती हैं, ठीक है। एक प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे नहीं जा रही, यानी कि इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट यूरेशियन प्लेट के नीचे नहीं सबसाइड करती है। अदरवाइज यहाँ पे वोल्केनो आपको देखने को मिलता है जहाँ पर हिमालय है। वोल्केनो इसीलिए नहीं है क्योंकि जो आ, कह सकते हैं एक प्लेट दूसरे प्लेट्स के नीचे नहीं गई है, बल्कि एक दूसरे के भीतर जो है समा गई हैं, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं जुड़ गई हैं और उठ गई हैं, जुड़ करके उठ गई हैं। और जो उठा भाग है वही हम इस समय हिमालय के रूप में, हिमालयन माउंटेन्स के रूप में और तिब्बत के पठार के रूप में देख पा रहे हैं। हिमालय और तिब्बत का उदय जो हुआ है वो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट के लिथोस्फेयर के, के टकराने से हुआ है। आपसे अगर एग्जाम में पूछे कि why there is no volcanic activity in Himalayas, जबकि हिमालय का फॉर्मेशन भी एक तरीके से ये कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री पे ही हुआ है, यानी एक प्लेट दूसरे प्लेट की तरफ जा रही है, या फिर यूरेशियन प्लेट स्थिर थी उसकी तरफ इंडियन प्लेट गई तो भी कन्वर्जेंट बाउंड्री ही बनी, ठीक है। लेकिन जो कह सकते हैं सबडक्शन नहीं हुआ, नो सबडक्शन बिकॉज डेंसिटी जो है यूरेशियन प्लेट की और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट की लगभग एक जैसी थी, तो एक प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे गई रही, जबकि दोनों प्लेटें उठ गई एक दूसरे से भिड़ करके, तो वही जो भिड़ंत है या जो कोलिजन है उससे हमको इस समय हिमालय देखने को मिलता है और तिब्बत का पठार देखने को मिलता है। ये जो डायग्राम बना है पैसिफिक रिंग ऑफ फायर का, इसको भी समझ लेते हैं। कई बार लोगों को दिक्कत होती है इसको समझने में कि ये कैसे बना होगा ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर। जाहिर सी बात है इसमें भी प्लेट टेक्टोनिक्स इन्वॉल्व है। इसमें जो पैसिफिक प्लेट है, जो पैसिफिक प्लेट है ये पूरी जो लाल रंग से दिखाई जा रही है, ये अलग अलग प्लेटों से जब टकराई तो अलग अलग यहाँ पर ट्रेंच बने, ठीक है, और वोल्केनो का उद्भव हुआ जो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, यानी कि डीप ओशन ट्रेंच बनते हैं जब एक प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे सबसाइड करती है, तो जो पैसिफिक प्लेट अलग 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 प्लेटों से टकरा करके जब सबसाइड करेगी तो आपको डीप ओशन ट्रेंचेस देखने को मिलेंगे और वोल्केनो देखने को मिलते हैं अगल बगल ट्रेंच के पास वोल्केनो। तो इसी वजह से इसको पैसिफिक रिंग ऑफ फायर कहा जाता है, क्योंकि ट्रेंच और वोल्केनो का पूरा कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलता है यहाँ पे। इसको यहाँ पे आप समझ सकते हैं, ये जो प्लेट दिखाई जा रही है थोड़ा सा ब्लर होगा लेकिन इसको ध्यान से देखिएगा, तो ये रेड कलर से दर्शाया जा रहा है, ये आपकी पैसिफिक प्लेट है, ये पैसिफिक प्लेट है और अलग अलग प्लेट बाउंड्री से टकराई है जब, तो वहाँ पर आपको डीप ओशन ट्रेंचेस देखने को मिलेंगे और पूरे इस पूरे एरिया में वोल्केनो देखने को मिलते हैं, क्योंकि पैसिफिक प्लेट अलग अलग प्लेटों से टकरा करके सबसाइड करेगी। हरियाणा civil services ने ये सवाल पूछा था कि जो ट्रेंच है वो किस प्लेट के किस प्लेट से टकराने से बने हैं। इस तरीके के क्वेश्चन अभी तक कभी पूछा नहीं गया, तो यही क्वेश्चन मैंने लिया है क्योंकि जो ये ट्रेंच वगैरह है इससे बहुत सरफेस लेवल क्वेश्चन अभी तक पूछे गए हैं, लेकिन आगे पूछे जा सकते हैं। जैसे इसमें ये चार प्लेटों का जोड़ा दिखाया गया है और चार ये ट्रेंच दिखाए गए हैं, कौन किसके टकराने से बनता है। तो सबसे पहले टोंगा ट्रेंच, टोंगा ट्रेंच की अगर हम बात करें तो ये बना है ऑस्ट्रेलियन, इंडो ऑस्ट्रेलियन और पैसिफिक प्लेट के टकराने से ये टोंगा ट्रेंच जो है क्रिएट हुआ है। यहाँ पर आप देखेंगे ये टोंगा ट्रेंच है, तो ये पैसिफिक प्लेट के किस प्लेट से टकराने से बना है?
ये पैसिफिक प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट के टकराने से ये बना है यहाँ पर टोंगा ट्रेंच। ये मारियाना ट्रेंच इसमें पूछा गया, मारियाना ट्रेंच बना है पैसिफिक और फिलिपाइन प्लेट के टकराने से। यहाँ पर हम देखेंगे ये मारियाना ट्रेंच है यहाँ पे, यहाँ पे मारियाना ट्रेंच है। तो ये किसके किसके टकराने से बना है? पैसिफिक प्लेट, ऑब्वियस ऑब्वियस सी बात है, पैसिफिक प्लेट और किसके, यहाँ पर फिलीपींस की प्लेट के टकराने से ये बना है। यहाँ पे कहीं, यहाँ पे मारियाना ट्रेंच बना है। फिर ये एल्यूशियन ट्रेंच है, एल्यूशियन ट्रेंच अमेरिकन और पैसिफिक प्लेट के टकराने से बना है, जो यहाँ पर हम देख सकते हैं। यहाँ पे एल्यूशियन ट्रेंच है, ये ऊपर यहाँ पर एल्यूशियन ट्रेंच है। तो पैसिफिक प्लेट और किस प्लेट के टकराने से बना है? पैसिफिक प्लेट और नॉर्थ अमेरिकन प्लेट के टकराने से बना है। तो इसमें अमेरिकन दिया है तो वो सही हो जाएगा। पैसिफिक प्लेट और अमेरिकन प्लेट के टकराने से बना है। और ये क्यूरिल काम कामचटका ट्रेंच जो बच रहा है ये पैसिफिक और ओखोत्स्क प्लेट के टकराने से बना है। तो इस तरीके से हमसे पूछ सकते हैं कौन सी प्लेट के टकराने से कौन सा ट्रेंच या फिर कौन सा वोल्केनो वगैरह बना है, कौन सा माउंटेन बना है, तो ये आप ध्यान रख सकते हैं। बाकी आपको I think अब कोई कंफ्यूजन इसमें रहेगा नहीं, कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री में, डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री में और ट्रांसफॉर्म बाउंड्री में।
तो भाई साहब डे बत्तीस में आ चुके हैं साइंस सेक्शन के ऊपर, जिसमें आज के दो हमारे टॉपिक रहेंगे, हीट और टेम्परेचर। मतलब जो ऊष्मा है और जो ताप है, साइंस की लैंग्वेज में प्योरेस्ट फॉर्म में यही बोलते हैं, बाकी सिंपल बोले तो गर्मी। तो गर्मी आइटम नंबर नहीं और मोहल्ला अस्सी वाली कोई गर्मी नहीं। साइंस की स्पेसिफिक बात करेंगे। और जैसा कि आप कई बार क्वेश्चन देखते हो एग्जाम में कि डिग्री सेल्सियस में दिया रहता है, केल्विन में पूछ लेते हैं या फ़ारेनहाइट में पूछ लेते हैं, उल्टा भी कर सकते हैं। तो वो सब चीज़ें अपन कैसे करेंगे एग्जाम में, तो कन्वर्जन देखेंगे। और ये सारे पैमाने आए कहाँ से, इसका पूरा इतिहास जानेंगे और कैसे ये स्केल दिखते हैं, क्या-क्या बेसिक डिफरेंस होता है तीनों में, सारी चीज़ें देखेंगे। वैसे तीन नहीं चार होते हैं, जिनमें से चौथे का नाम है अफवाह, अभी आगे आपको पता चलेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि इस नशेड़ी की ये हालत जो हो रही है वो गर्मी की वजह से हो रही है। तो जिस चीज़ की वजह से उसकी ये हालत हुई वो हीट, ऊष्मा है, और उस ऊष्मा का माप कितना है, कितनी गर्मी लग रही है इसको, तो ये होता है टेम्परेचर। और वैसे ये गर्मी सूर्य की वजह से किस रे की वजह से लगती है, ये बात आप लोग लोग बता चुके हो कई बार, जो लोग नए हो फिर से बता दो, क्योंकि हम तो बता चुके हैं इसी डिवाइस सीरीज़ में कौन सी रे रिस्पॉन्सिबल होती है। रे कह लो, वेव कह लो, जो भी है। एक और एग्जाम्पल देख लो, जैसा कि आप पानी गर्म करते हो स्पेशली सर्दी के टाइम पे गैस के ऊपर, तो जिसकी वजह से ये पानी गर्म हो गया वो तो हीट है, ऊष्मा। और ये पानी कितना गर्म हुआ ये हमें कैसे पता चलेगा, इसका टेम्परेचर नाप के।
तो टेम्परेचर वो होता है जिसकी वजह से हम हीट मेज़र करते हैं, और हीट खुद क्या होती है, वो एक एनर्जी का रूप होती है बस। और ये एनर्जी हमेशा गर्म जगह से ठंडी जगह के बीच में फ्लो करती है, गर्म जगह से निकलेगी ठंडी जगह पे जाके पहुंचेगी। अब ये गर्म ठंडा क्या है, जिसका टेम्परेचर ज़्यादा वो गर्म और जिसका कम वो ठंडा। ये तो हम लोग नॉर्मली जानते भी हैं, साइंस की भाषा में ऐसे ही समझाया जाता है गर्म चीज़ और ठंडी चीज़ को। बाकी जो कुछ लोग अपनी प्रेयसी को कॉम्प्लीमेंट देते हैं, ये वो वाला हॉट नहीं है। तो जैसा कि हमने अभी देखा कि कोई भी चीज़ गर्म है, उससे निकल के हीट ठंडी चीज़ के तरफ जाएगी, मतलब दोनों के बीच में टेम्परेचर डिफरेंस होना चाहिए, तब जाके हीट एनर्जी जो है ये फ्लो करेगी। फॉर एग्जांपल, आप किसी दोस्त या रिश्तेदार के यहाँ आए हो और अगर मान लो आपको चाय सर्व की गई तो कुछ टाइम बाद आप देखोगे चाय ठंडी हो गई, और वहीं अगर मान लो कोल्ड ड्रिंक सर्व की जाती तो वो गर्म हो जाती। तो हुआ क्या, सपोज करते हैं 80 डिग्री के आसपास टेम्परेचर था इस चाय का, और वातावरण में जिसमें बैठे हो पंखा चल रहा है तो 35 डिग्री, अगर एसी चल रहा होता तो 25 मान सकते थे, जो भी है। और ये जो कोल्ड ड्रिंक है ये 5 डिग्री के आसपास है। तो चाय के केस में टेम्परेचर ज़्यादा किसका है, इस चाय का, कमरे का तो 35 है, कम है। तो यहाँ से यहाँ के बीच में हीट एनर्जी फ्लो होगी कब तक, जब तक ये चाय खुद भी 35 पे ना आ जाए। और ये जो स्टेट हुई, दो चीज़ों के टेम्परेचर अगर सेम हो गए तो थर्मल इक्विलिब्रियम अटेन मान लिया जाता है। अगर कोल्ड ड्रिंक का एग्जांपल लेना चाहो तो कमरे की गर्मी इस कोल्ड ड्रिंक में आ जाएगी कब तक, जब तक ये कोल्ड ड्रिंक 35 पे ना पहुंच जाए। तो हमेशा हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी ट्रांसफ़र होगा हीट का। अभी जो हीट का ट्रांसफ़र हुआ किस तरीके से होता है ये आज नहीं बताएंगे, ये नेक्स्ट पार्ट में। अब ये हुआ क्यों कि टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से हीट फ्लो हो गई, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ने पर किसी भी सब्सटेंस के जो मॉलिक्यूल हैं वो आगे पीछे भागने लगते हैं, जिस वजह से उनमें काइनेटिक एनर्जी आ जाती है। अगर हीट और टेम्परेचर के बीच की यूनिट की बात करें तो वो भी अलग है। चूंकि हीट एक एनर्जी है तो उसकी भी यूनिट वही होगी जो कि एनर्जी की होती है, मतलब जूल। टेम्परेचर की बात करें तो केल्विन इसकी यूनिट होती है। केल्विन एक स्केल भी है टेम्परेचर को मापने का, आगे बात करेंगे ज़रूर इस पर इसी वीडियो में। सिर्फ जूल ही नहीं, क्योंकि जूल तो अदर कुछ चीज़ों की भी यूनिट होती है। किन किन चीज़ों की आप चाहो तो बता सकते हो। तो हीट को अगर स्पेसिफिकली मेज़र करना है तो जूल के अलावा और किससे मेज़र कर सकते हो, कैलोरी से और किलो कैलोरी से। अब ये बात हमें कैसे पता चली कि किसी चीज़ की जो हीट है वो एक कैलोरी हो गई, तो इसके लिए ना कई सारे एक्सपेरिमेंट किए थे अलग-अलग साइंटिस्ट ने, जिनमें से जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर और एक्सेप्टेबल एक्सपेरिमेंट था वो कुछ ऐसा था कि एक आपने पानी का बर्तन लिया, उस पानी का टेम्परेचर साढ़े चौदह डिग्री सेल्सियस था।
अब उसको बढ़ा के ना साढ़े पंद्रह डिग्री सेल्सियस कर दिया गया। तो इस चक्कर में जितनी भी एनर्जी लगी हीट के तौर पे वही एक कैलोरी के बराबर मान ली गई, साढ़े चौदह से साढ़े पंद्रह, मतलब कुल मिला के एक डिग्री सेंटीग्रेड। अभी बात करते हैं अपने बिट्टू के बारे में, मतलब ब्रिटिश थर्मल यूनिट। ये भी एक यूनिट है हीट मेज़र करने की, जिसके लिए आपने कई सारे एक्सपेरिमेंट किए थे ये डिसाइड करने के लिए कि किसको एक बिट्टू बोला जाएगा। जिनमें से सबसे एक्सेप्टेबल था वो ये कि एक पाउंड आपने पानी लिया, क्योंकि ब्रिटेन में ना चाहे मेज़रमेंट की हो या फिर करेंसी हो, सब कुछ पाउंड में ही चलता है। तो एक पाउंड पानी का टेम्परेचर एक डिग्री से बढ़ा दिया तो वही एक बीटीयू हो गया। दूसरा नाम आपको इसका बता चुके हैं। अब एक कैलोरी 4.186 जूल के बराबर होती है। जूल हमने समझ लिया है कि इसको भी हीट की यूनिट बोलते हैं क्योंकि हीट एक एनर्जी है। एक कैलोरी में 4.186 जूल होंगे, इसे अगर राउंड ऑफ कर लिया जाए तो 4.2 जूल हो जाएँगे। दोनों आपको अलग-अलग जगह मिल सकते हैं, इसलिए बता दिया। और एक जूल में कितनी कैलोरी होगी तो 0.24, क्योंकि कैलोरी हमेशा जूल से बड़ी होगी। एक किलो कैलोरी में कितने जूल होंगे? इतने, क्योंकि इसमें कैलोरी कितनी होगी तो हज़ार, और हज़ार को ही ten raise to the power three बोलते हैं। और 4.186 से क्योंकि आप जानते ही हो कैलोरी को जूल में बदलने के लिए एक बिट्टू में दो सौ बावन कैलोरी होती हैं। थर्मल इक्विलिब्रियम क्या है अभी बता चुके हैं कि दो चीज़ों का टेम्परेचर अगर अलग-अलग है तो जिसका ज़्यादा होगा उससे हीट निकल के कम वाले में जाएगी, और अगर ऐसा होते होते दोनों के टेम्परेचर बराबर हो जाएं तो यही टीई है, थर्मल इक्विलिब्रियम। टेम्परेचर को मेज़र करेंगे थर्मोमीटर से। थर्मोमीटर कितने टाइप के होते हैं, क्लिनिक में कौन सा यूज़ होता है, इंडस्ट्री में कौन सा यूज़ होता है, ये बात करेंगे अगले किसी वीडियो में, और तभी करेंगे जब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी होगा। वैसे साइंस के ऊपर अगर हम बात करने पे आ गए तो ये वीडियो 2-3 दिन इतना ज़्यादा लंबा हो सकता है, और लंबे वीडियो जैसा कि हम हमेशा बोलते हैं आप देखना पसंद नहीं करते हो। तो जैसा कि हमने अभी-अभी सीखा कि कोई चीज़ कितनी गर्म या ठंडी है ये डिसाइड होगा टेम्परेचर मेज़र करने के बाद। अब टेम्परेचर मेज़र करने के कौन-कौन से तरीके होते हैं, तो चार तरीकों से मेज़र किया जा सकता है। चार तरीके के पैमाने होते हैं जिनके आधार पर इसको नापा जा सकता है। सबसे पहला है सेंटीग्रेड मतलब सेल्सियस, फिर फ़ारेनहाइट, केल्विन और चौथा है अफवाह, अरे र्यूमर स्केल बोलते हैं इसको। तो यहाँ से एक बात और साबित हुई कि र्यूमर का मतलब हमेशा अफवाह नहीं होता। अब इनमें से सबसे ज़्यादा पॉपुलर है सेल्सियस वाला, क्योंकि डिग्री सी अनपढ़ भी आजकल जान जाता है इसका मतलब क्या है। लेकिन हर एक के आगे डिग्री नहीं लगता है, डिग्री सेल्सियस के आगे लगेगा, फ़ारेनहाइट को डिग्री एफ से लिख देंगे, र्यूमर को डिग्री आर ई से लिख देंगे, लेकिन केल्विन को के से लिख के छोड़ देते हैं, बस इसके पीछे हम डिग्री नहीं लगाते, क्योंकि केल्विन हमारा पढ़ा लिखा नहीं है तो डिग्री लेके करेगा क्या। अब यार ये जो अलग-अलग नाम है सी, एफ, के और आर, ये किसके नाम पे पड़े हैं? तो साइंटिस्टों के नाम पे। तो क्या हम ये कहना चाहते हैं कि सेल्सियस स्केल को सेल्सियस ने डिस्कवर किया था, फ़ारेनहाइट के पीछे फ़ारेनहाइट का हाथ था, केल्विन को खोजा केल्विन ने और अफवाह फैलाई थी र्यूमर साहब ने।
तो जी हाँ, ये बात सही है। आप लोग सोचोगे my whole life was a lie, अभी तक तो ये सब हमें पता नहीं था, तो कोई बात नहीं, एग्ज़ाम अभी दूर है, अभी पता चल गया, ये काफ़ी अच्छा रहा आपके लिए। अब जब भी आप कोई स्केल डिज़ाइन करते हो तो कुछ ना कुछ रेफरेंस ज़रूर लेते हो, तो चारों का रेफरेंस एक ही है, और वो क्या है? आपने डिस्टिल्ड वाटर लिया, प्योर वाटर जिसे कहते हैं, हाँ वही जिसका पीएच सात होता है। अब इसमें दो चीज़ें आपने देखी। पहली चीज़ तो आपने ये देखी कि ये पानी कब बर्फ़ बनेगा, डिस्टिल्ड वाटर कब बर्फ़ बनेगा, जिसे कि फ्रीजिंग पॉइंट कहेंगे। एक तो ये फिक्स कर दिया गया चारों स्केल के लिए अलग अलग, तो भले ही अलग अलग फिक्स किया लेकिन यूज़ तो आपने डिस्टिल्ड वाटर के फ्रीजिंग पॉइंट का ही किया ना। तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि चारों के रेफरेंस सेम है, वैल्यूज हालांकि अलग अलग हैं तभी तो स्केल अलग अलग है। और दूसरी चीज़ आपने ये किया कि इसको गर्म करना चालू किया प्योर वाटर को, और ये देखा कि आखिर कौन सा ऐसा टेम्परेचर है जिस पे ये लिक्विड ना होके भाप बन के उड़ गया। तो इस चीज़ के लिए चारों स्केल में अलग अलग वैल्यू डिसाइड कर ली गई। अभी आते हैं इसकी डिटेल पे। तो सबसे पहले है सेल्सियस स्केल। एंडरसन नहीं, आंड्रे सेल्सियस ने 1742 में इसकी डिस्कवरी की थी। हालांकि फ़ारेनहाइट इसके पहले ही आ चुका था 1717 में, ये बात अलग है। तो इन्होंने इसकी डिस्कवरी की, रेफरेंस किसको लिया अभी हमने जाना, जिसमें फ्रीजिंग पॉइंट था ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, बॉइलिंग पॉइंट था हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। फ्रीजिंग मतलब जिसमें प्योर वाटर बर्फ़ बन जाए ठंडा करते करते, और बॉइलिंग मतलब उबालते उबालते ये भाप बन जाए, मतलब पिता नहीं, ये भाप बन के उड़ जाए, वेपर बन के। चलो इसी बात पे एक गाना गाते हैं, आप जैसा कोई मेरी ज़िंदगी में आए तो क्या बन जाए। ईमानदारी से बताना इसके बाद किसके मुंह से क्या निकलता है। तो खैर, अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ हमारी ह्यूमन बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर। नॉर्मल इसलिए क्योंकि इसके ऊपर जाएगा तो बुखार मान लिया जाएगा, मान क्या लिया जाएगा, बुखार होगा तभी जाएगा। तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस, कभी कभी थर्टी सिक्स पॉइंट नाइन दिया रहता है, वो भी सही है। तो भाई सेल्सियस के हिसाब से ये तीनों चीज़ें आपको याद रखनी है। और चूंकि इसकी हाईएस्ट वैल्यू हंड्रेड रखी गई है ना, अब ये रेफरेंस किस लिए लिया आपको बता दें, मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू डिसाइड करने के लिए। तो मैक्सिमम वैल्यू इसकी हंड्रेड है, मिनिमम जीरो है। तो जीरो से सौ के बीच में कितनी गिनती आती हैं, सौ आती हैं, इसीलिए इसको सौ पार्ट में डिवाइड किया गया, जिनमें से हर एक पार्ट की वैल्यू एक डिग्री सेल्सियस है। अब ये जो एंड्रे सेल्सियस नाम थे, हाँ मतलब जिन्होंने सेल्सियस की डिस्कवरी की, ये बिलोंग करते थे स्वीडन से। इसकी राजधानी क्या है, तो स्टॉकहोम है। अभी आ जाओ फ़ारेनहाइट पे। इस लेक्चर में हम सबसे पहले सेल्सियस पे आए हैं, लेकिन दुनिया में सबसे पहले फ़ारेनहाइट आया था। 1717 में इसकी डिस्कवरी चालू हो गई थी, लेकिन 24 में ये रिलीज़ हो गया था। अब इसके अंदर ना मरकरी भरा रहता है, मतलब बुध।
अरे नहीं, बुध मतलब जो मरकरी ऊपर है, जो अपने पास धरती पे है उसको पारा बोलते हैं। और ये लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर के ऊपर और होता मेटल है, तो मेटल मतलब लोहा लंगड़ हमेशा हो ये ज़रूरी नहीं है, वो लिक्विड भी हो सकता है। तो जैसा कि हमने देखा साइंटिस्टों के नाम पे ही ये स्केल है, तो फ़ारेनहाइट, जिनका पूरा नाम था गैब्रियल फ़ारेनहाइट, ये इसको लेके आए थे। इसका भी रेफरेंस सेम है, वही प्योर वाटर। इसका फ्रीजिंग पॉइंट मतलब इस स्केल की मिनिमम वैल्यू ये रखी गई है बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट, जबकि सेल्सियस में हमने देखा था जीरो डिग्री सेल्सियस। इसी के साथ साथ जो मैक्सिमम वैल्यू है, मतलब जिस पे भाप बन जाता है प्योर वाटर, वो 212 डिग्री फ़ारेनहाइट है। और ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है इस स्केल के लिहाज से, क्योंकि जब आपको बुखार होता है तो डॉक्टर बताता है 103 है, 104 है, चलो इंजेक्शन लगवाओ चल के। तो अभी अभी तो हम ऊपर देख के आए हैं कि सैंतीस है, तो उस स्केल पे मेज़र होता ही नहीं है क्लिनिक में, वो तो फ़ारेनहाइट के आधार पे मेज़र होता है। और ये जिस स्केल की बात कर रहे हैं ये नहीं यूज़ होता, कुछ और यूज़ होता है, आगे आएंगे उस पर। फिलहाल आप ये जान लो कि हमारा बॉडी टेम्परेचर फ़ारेनहाइट के हिसाब से 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट है। अब जैसा कि हमने देखा इसकी मैक्सिमम वैल्यू है 212, इसलिए इसको 180 बराबर भाग में डिवाइड करते हैं। 180 क्यों? क्योंकि मिनिमम वैल्यू 32 से चालू होती है, ना कि जीरो से। और 212 माइनस बत्तीस तो हुआ 180, तो 180 पार्ट में इसको डिवाइड किया गया है। अब भाई साहब आते हैं कि डिग्री सेल्सियस में पता है फ़ारेनहाइट पे जाना है या फिर उल्टा करना है, तो क्या फॉर्मूला यूज़ करोगे? तो हम जिसको याद रखते हैं वो है सी बटे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ। अभी इसमें से एफ की वैल्यू निकालोगे तो nine by five into C plus बत्तीस आ जाएगा। कुछ लोग इसको याद करते हैं, कुछ इसको। मैं तो पर्सनली इसको याद करता हूँ, आप चाहो तो इसको भी याद कर सकते हो, लेकिन किसी ना किसी को याद जरूर करना। और इसको याद करने पे आपको मैसेज में लिख के मिस you भी नहीं बोलना पड़ेगा, आराम से याद हो जाएगा और एग्जाम में ही इसका काम पड़ेगा। अभी आते हैं केल्विन स्केल के ऊपर। तो अठारह सौ बावन में केल्विन, जिनका पूरा नाम लॉर्ड केल्विन था, यहाँ से एक और चीज़ सामने आई कि सारे लॉर्ड हमेशा ठाकुर नहीं होते। तो Lord Kelvin plus William Thomson दोनों ने इस पे काम किया और 1832 में इसको सामने लेके आ गए। रेफरेंस सेम ही यूज़ हुआ है, हम बता चुके हैं। और मिनिमम वैल्यू के लिए फ्रीजिंग पॉइंट जो कि है दो सौ तिहत्तर केल्विन, तो सेल्सियस में था जीरो डिग्री सेल्सियस, फ़ारेनहाइट में था बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट, यहाँ पे है दो सौ तिहत्तर। और बॉइलिंग पॉइंट तीन सौ तिहत्तर है, और दो सौ तिहत्तर और तीन सौ तिहत्तर के बीच सौ का गैप है, तो सौ बराबर हिस्सों में इसको बांटा गया है, जिनमें से एक की वैल्यू है एक केल्विन। ठीक, केल्विन के आगे डिग्री नहीं लगाते, वो पढ़ा लिखा नहीं है, हमने लगा दिया, हमसे गलती हो गई।
इसको ना एब्सोल्यूट स्केल भी कहते हैं और टेम्परेचर की ऐसा यूनिट भी इसी के नाम पे है, केल्विन के, लॉर्ड केल्विन पे। अभी कई बार ना डिग्री सेल्सियस पे दिया रहता है और केल्विन पे आना होता है। तो कैसे आते हो? जितना भी टेम्परेचर आपको केल्विन में चाहिए, आपके पास डिग्री सेल्सियस में है दो सौ तिहत्तर जोड़ दो उस पर। अब इसमें से डिग्री सेल्सियस की वैल्यू निकालोगे तो केल्विन माइनस दो सौ तिहत्तर आ जाएगा। किसी को भी याद रख सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अभी एक चीज़ हमसे मिस हो गई कि जब आपको बुखार होता है और डॉक्टर के पास जाते हो तो टेम्परेचर आपका वो कैसे नापता है, मतलब कभी यहाँ दे देता है, कभी यहाँ दे देता है। वो चीज़ के ऊपर तो सब्जेक्टिव है, डॉक्टर पे डिपेंड करता है, लेकिन चीज़ एक ही यूज़ होती है और वो है ये जो कि आपके सामने दिख रही है। नॉर्मल जो फ़ारेनहाइट स्केल है वो बत्तीस से चालू होता है, लेकिन ये चौरानवे से, ठीक, क्योंकि आपकी बॉडी कभी बर्फ़ तो जम नहीं सकते आप बर्फ़ के तौर पे, इसलिए बत्तीस उसमें रखा ही नहीं जाता। तो मिनिमम वैल्यू होती है इसकी चौरानवे फ़ारेनहाइट और ह्यूमन बॉडी सेट होती है नॉर्मली अट्ठानवे पॉइंट छः पे और इसकी मैक्सिमम वैल्यू होती है एक सौ आठ। और इसीलिए आपको बोला जाता है कि आपका बुखार एक सौ दो है, एक सौ चार है, एक सौ तीन है, कितना है या सौ है। तो आप समझे वहाँ पे कौन सा थर्मोमीटर यूज़ होता है, उसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू क्या क्या होती हैं। अब आते हैं र्यूमर स्केल पे। तो इसकी अफवाह फैलाई थी र्यूमर ने, अफवाह नहीं मतलब सही में इसको डिस्कवर किया था। रेफरेंस आप जानते ही हो, मिनिमम वैल्यू होती है इसकी zero, zero degree Reaumur, degree R E से इसको लिखते हैं, और मैक्सिमम होती है अस्सी। तो इसमें और डिग्री सेल्सियस वाले में, जिसको डिग्री सेंटीग्रेड भी कहते हैं, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। फ्रीजिंग पॉइंट वहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, एक चीज़ का फ़र्क है। डिग्री सेल्सियस में बॉइलिंग पॉइंट होता है सौ डिग्री सेल्सियस, यहाँ पे है अस्सी डिग्री आर ई। तो जीरो से अस्सी के बीच में अस्सी का गैप है, तो अस्सी इक्वल पार्ट में इसको बांटा गया, जिनमें से हर एक के पास एक डिग्री आ रही है। अभी हमने जो भी आपको बातें बताई उसको इस पिक के माध्यम से समराइज़ कर दिया गया है। सेंटीग्रेड में जीरो से सौ, ये फ्रीजिंग ये बॉइलिंग, क्योंकि रेफरेंस ही उसी का लिया है। फ़ारेनहाइट बत्तीस से दो सौ बारह, एक सौ अस्सी हिस्से होते हैं इसके, इसके सौ होते हैं, इसके भी सौ होते हैं, केल्विन के भी सौ होते हैं। र्यूमर भी जीरो से चालू होगा, अस्सी भी ख़त्म हो जाएगा। तो जितनी भी गर्म चीज़ें हैं उनका टेम्परेचर अगर आपको नहीं पता हो और देख के बताना हो कि कौन ज़्यादा गर्म है कौन ज़्यादा ठंडी है कंपैरेटिवली, तब आप उसके कलर को देख के बताते हो। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि किसी जलती हुई लौ का या फिर तारे का कलर किससे डिसाइड होता है? उसके टेम्परेचर से। अगर नीली लौ जल रही है या फिर नीला ताला है तो वो बहुत ज़्यादा गर्म है। और अगर मान लो सूरज है या फिर कोई लाल रंग का जलता हुआ कोयला है तो उसको देख के लोग बाग समझते हैं कि वो बहुत ज़्यादा गर्म है, लेकिन वो बाकियों से ठंडा होता है। और वहीं कोयला जो नीला नीला जल रहा होता है वो ज़्यादा गर्म होता है। अब जिसको ये बात नहीं पता थी, ईमानदारी से लिख दो my whole life was a lie. अब भाई इससे पहले हम एमसीक्यू पे आए, आखिरी बकैती कर लेते हैं। एब्सोल्यूट ज़ीरो, तो ये कोई अंग्रेजी की गाली नहीं है, absolute zero, you are absolutely zero. ये तो वो है जो कि दुनिया का सबसे मिनिमम टेम्परेचर है। इससे नीचे कोई भी टेम्परेचर जा ही नहीं सकता, क्योंकि हीट जनरेट होती है किसी भी सब्सटेंस के जो मॉलिक्यूल है उनकी काइनेटिक एनर्जी की वजह से। लेकिन इससे नीचे टेम्परेचर गया ना तो काइनेटिक एनर्जी नहीं जनरेट हो पाएगी किसी भी मॉलिक्यूल में। अब ये कितना होता है? ज़ीरो केल्विन। अगर सेल्सियस में लेके जाना चाहो तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। तो कई बार आप देखते हो ना कि लद्दाख में माइनस चालीस पहुँच गया, अंटार्कटिका में माइनस अस्सी पहुँच गया, तो ये माइनस लग के कितना ज़्यादा से ज़्यादा पहुँच सकता है, तो माइनस टू सेवेंटी थ्री। अब चूंकि नेगेटिव है इसलिए जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी उतनी कम मानी जाएगी, तो माइनस टू सेवेंटी थ्री से नीचे कुछ नहीं हो सकता। अभी आप लोग ये सोच रहे होगे कि ये तो डिसाइड कर दिया कि कम से कम कितना टेम्परेचर हो सकता है, इससे नीचे नहीं हो सकता, तो ये क्यों नहीं डिसाइड हुआ अभी तक कि ज़्यादा से ज़्यादा कितना टेम्परेचर हो सकता है, क्योंकि इसकी डिस्कवरी लगातार चलती है। जैसा कि आप लोग जानते हो कि दुनिया भर की जो स्पेस एजेंसी हैं अभी भी पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं जान पाई है अंतरिक्ष को। उसी तरीके से समुद्र के, के बात पे भी यही बात लागू होती है, उसका भी पाँच परसेंट नॉलेज है दुनिया भर के वैज्ञानिकों के पास। इसका मतलब ये हुआ कि इन पर रिसर्च अभी भी चल रही है। तो कल को अगर कोई ऑब्जेक्ट ऐसा मिल जाए जिसका जो टेम्परेचर है वो अभी जितना हाईएस्ट टेम्परेचर हम माने हुए हैं उससे ज़्यादा हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी, इसीलिए इसको नहीं डिसाइड किया अभी तक। अभी चलो सॉल्व करो M C Q one ninety five. High velocity किससे कंपेयर करोगे? स्पीड ऑफ साउंड से। और इसके लिए आपको रेजर लेके आना पड़ेगा, मार्क, मार्क नंबर। तो ए का हो जाएगा वन। वेवलेंथ एंगस्ट्रॉम से मेजर करते हो ये बता चुके हैं। प्रेशर पास्कल से, एनर्जी जूल से, तो जो जिसके सामने है वही आंसर है, वन टू थ्री फोर। उसी टाइप का दूसरा देख लो, कैलोरी से आप हीट मेजर करते हो तो ई का पाँच, वो तो पाँचों चारों में है। अब वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस डी का हो जाएगा फोर, यहाँ तो नहीं है। वाट का हो जाएगा पावर, सी का टू, इधर नहीं है। दो ऑप्शन जा चुके हैं। एम्पियर का करंट बी का वन, बी का वन यहाँ नहीं है, तो बस हो गया ये। ऐसे ही आप एमसीक्यू सॉल्व करते हो एग्जाम में। अभी आ जाओ अगले पे, डेसिबल लाउडनेस की यूनिट है क्या? बिल्कुल। हॉर्स पावर, पावर की यूनिट है, बिल्कुल सही है। एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं कमेंट में बताइए। नॉटिकल माइल नेविगेशन का डिस्टेंस, सेल्सियस हीट की यूनिट है क्या? तो बिल्कुल भी नहीं। और हमसे गलत पूछा था तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अभी अगले में बताओ कि एनर्जी की कौन सी यूनिट नहीं है, तो सेंटीग्रेड तो बिल्कुल नहीं है, वो तो तापमान मापने का स्केल है। तीन सौ दो C R I P C तीन सौ दो नहीं, क्वेश्चन नंबर तीन सौ दो। इसमें बताओ कि कोई भी घास है वो हरी क्यों दिख रही है? फोटोसिंथेसिस में बता चुके हैं। अरे घास क्या, जितने भी टाइप के पौधे या शैवाल हैं वो हरे क्यों दिखते हैं? रीज़न सबका सेम है। अब इसका मतलब ये नहीं कि नेरोलैक का हरा पेंट आप ले आओ और उसको इससे एसोसिएट कर दो। तीन सौ छब्बीस में बताओ कि हमारे आँख का जो रेटिना है वो कैमरे के किस भाग से मिलता है? ये वैसे बात कर चुके हैं, आप बता दो।
तीन सौ उनतीस सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट किस वैल्यू पे सेम होते हैं? माइनस चालीस पे। ये शायद हम एलेबोरेट नहीं किए थे, लेकिन लिखा ज़रूर था। वैसे आपको ये याद रखने की ज़रूरत नहीं है, सेंटीग्रेड फ़ारेनहाइट का वैल्यू मतलब कन्वर्जन फॉर्मूला पता है, दोनों को एक्स मान लो, सॉल्व कर लो, जितना भी आएगा वो आंसर हो जाएगा। नॉर्मल टेम्परेचर 98.4 मतलब 4 भी एक्सेप्टेबल है, वैसे 98.6 होता है। और 98.3 क्या होता है ये आप बता दो। अभी सेंटीग्रेड में इसको बताना है तो ये कितना हो जाएगा, 36 पॉइंट समथिंग। अभी उसके बाद जो लोग सोचते हो न्यूमेरिकल आता नहीं है तो फॉर्मूले काहे को रटवाए, तो ये देखो यूपीपीसीएस ने उनके मुंह पे मारा तमाचा। तो भाई फ़ारेनहाइट पे 200 है, सेल्सियस पे कितना होगा तो हमें क्या पता है, सी बाई फाइव बराबर में एफ माइनस बत्तीस बाई नाइन, तो सी बाई फाइव दो सौ माइनस बत्तीस बाई नाइन, ये one sixty eight by nine, तो ये किससे कटेगा, तीन से कटेगा क्या, तीन तिहाई तीन पच्चे पंद्रह, तीन छिंग, तो three C is equal to दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी बटे तीन, नाइन्टी थ्री पॉइंट समथिंग। तो ये था आज के वीडियो में। अभी हीट टॉपिक ख़त्म नहीं हुआ है, एक से दो वीडियो इसके और आएंगे, तो आप लगातार एंजॉय करते रहिए और पी वाई क्यू लगा के अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाते रहिए। वैसे P I P Y Q हमने ही आपको लगवा दिया, आप क्या लगाओगे? आपको अगर लगाना है तो हमारी पेड क्विज लगाओ या टेस्ट सीरीज लगाओ।